दोस्तों, अपने मोबाइल से आधार कार्ड को डाउनलोड करना बहुत ही आसान है। इसके लिए सबसे पहले आप गूगल में लिखेंगे आधार कार्ड डाउनलोड। सबसे पहला वाला लिंक है, इसके ऊपर में क्लिक करेंगे। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे आप, यहाँ तो देखेंगे आधार कार्ड डाउनलोड लिखा हुआ है, इसके ऊपर में क्लिक करेंगे। यहाँ से अपना आधार नंबर डालेंगे, इस कैप्चा को आप सही सही भर देंगे और आपके आधार कार्ड पे जो भी मोबाइल नंबर लिंक है, सेंड ओटीपी पे जैसे क्लिक कीजिएगा तो उस पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको फिर से यहाँ पे डालना होगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे ओटीपी डाल दिए हैं और वेरीफाई डाउनलोड के ऊपर में जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ आधार कार्ड डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पे आप डाउनलोड को ओपन करने के लिए पासवर्ड मांगा जा रहा है और ये फाइल कहाँ पे रहता है वो भी दिखा देते हैं। जैसे यहाँ से हम पहले बैक जाके आपको दिखा देते हैं। देखिए यहाँ से बैक चले जाना है और अपने मोबाइल में आप my file में आइएगा और उसके बाद डाउनलोड पे आ जाइएगा और सबसे पहला वाला पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ से आपका पासवर्ड मांगा जा रहा है। पासवर्ड में क्या देना है चलिए आपको हम बताते हैं। जैसे देखिए पासवर्ड में यहाँ पे लिखा रहता है पासवर्ड में क्या देना है, तो और पहला चार अक्षर कैपिटल नाम का दीजिएगा। देखिए जैसे अनीश कुमार यादव है तो अनीश चार अक्षर दीजिएगा, अनीश, और उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ का चार अक्षर लास्ट वाला दीजिएगा, साल का। तो चलिए करके दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे कितना आसानी से आधार कार्ड डाउनलोड हो चुका है। तो आप अब इस तरह से आराम से अपना आधार कार्ड को डाउनलोड करके मोबाइल में कभी भी यूज कर सकते हैं। तो अगर ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा तो जाते हुए मेरे चैनल को लाइक comment subscribe जरूर कीजिएगा ऐसे वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं एक अच्छे वीडियो के साथ नेक्स्ट डे में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।